दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. नई पार्लियामेंट के पहले दिन ही जमकर खेला हुआ, सियासी खेला, जो महिला आरक्षण बिल न जाने कितने वर्षों से पेंडिंग पड़ा हुआ था। 1996 अगर ऑफिशियली आधिकारिक तौर पे आप देखें, हालाँकि इसकी शुरुआत बहुत पहले से हो गई थी इसको लेकर कि कैसे इस तरह का बिल लाया जाए, न लाया जाए, लेकिन प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा के समय इसके लिए ठोस प्रयास हुआ था। तो उस समय से जो बिल लोकसभा में कभी पारित नहीं हुआ, सिर्फ 2010 में राज्यसभा में यूपीए के रिजीम के दौरान पारित हुआ था, उस बिल को, उस विषय को, उस विधेयक को नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने पार्लियामेंट की अपने कार्यकाल में बनाई गई नई बिल्डिंग के पहले ही दिन पेश कर दिया। क्या है आज की बात? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात, देश, दुनिया, गाँव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ। और कितना उत्साह था, उन्होंने इस बिल का नाम भी अपनी पसंद का रख दिया। सिंपल नाम के बजाय उसका नाम हो गया नारी शक्ति वंदन अधिनियम 2023। नारी शक्ति वंदन अधिनियम। ये पहली बार कानून की भाषा में ऐसा नाम आपको सुनाई पड़ रहा होगा। जहाँ तक जो संवैधानिक मामलों के जानकार हैं उनको भी आश्चर्य होगा कि इस तरह का नाम रखने का औचित्य क्या है। बहरहाल मैं इस पर बात आज नहीं करूँगा दोस्तों, मैं आज बात करूँगा कि ये बिल है क्या, इस बिल का मतलब क्या है, ये बिल 2024 के चुनाव से ऐन पहले आया क्यों है। आखिर माननीय प्रधानमंत्री जी सर्वशक्तिमान नेता इस देश के इस समय हैं, उनके पास प्रचंड बहुमत है। इसके पहले भी उनके पास बहुमत था ठीक ठाक, 2014 से लेकर 2019 के बीच में बहुत सारा वक्त था। उस समय महिला आरक्षण बिल क्यों नहीं आया? भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस तो सदन में महिलाओं को लाने के बारे में बहुत पहले से बयान देते रहे हैं और उसका फायदा उठाने की तरकीब भी वो जानते रहे हैं, लेकिन फिर भी क्यों नहीं आया? लेकिन अभी जब ये सरकार का 2024 के चुनाव से पहले कुछ ही महीने बचे हुए हैं तो ये बिल आ गया। अब बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये बिल जो है यह भी मोदी सरकार का जुमला है।
खासकर कांग्रेस पार्टी की जो प्रवक्ता बहुत सारे हैं, उन्होंने भी ये बात कही है कि ये कांग्रेस, ये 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 बीजेपी सरकार, मोदी सरकार का एक और जुमला है। बहुत सारे यूट्यूबर जो अक्सर सरकार की आलोचना करते रहते हैं, तो वो भी चीख रहे थे कि ये जुमला है, ये एक और जुमला है। अब चूंकि जुमला शब्द चल गया है इसलिए जुमला है, लेकिन दोस्तों ये जुमला नहीं है, ये झांसा है। लोगों को झांसे में डाला गया है, खासकर देश की महिलाओं को। और यही नहीं, देश के राजनेताओं को, देश के राजनीतिक दलों को और बहुत सारे ऐसे लोगों को जो महिला आरक्षण के अपने आप को समर्थक मानते रहे हैं। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? पहले आप इस बिल को समझ लीजिए कि ये बिल है क्या। इसके बाद हम डिफरेंट जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, डिफरेंट जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उन पर बात करेंगे। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि महिलाओं के लिए संसद में, और उसमें भी केवल लोकसभा में, राज्यसभा में नहीं, और विधानसभाओं में, विधान परिषदों में नहीं, सिर्फ विधानसभाओं में 33% आरक्षण के लिए यह बिल बहुत पहले से विचार में रहा है। लेकिन इस बार जो मोदी सरकार ने पेश किया है बिल, ये वो बिल नहीं है जो राज्यसभा ने पारित किया था। इसके कंटेंट में चेंजेज हैं। तो 33% महिला आरक्षण तो ये कायम है, लेकिन इसमें अब क्या है दोस्तों, इसमें जो एक प्रावधान किया गया है एससी एसटी की महिलाओं के लिए, वो है कि जो सीटें, अब समझिए इस बात को, महिला आरक्षण के नाम पर जो सरकार की ओर से कहा गया है कि एससी एसटी को सीटें देंगे, वो कैसे देंगे? ये सीटें महिला आरक्षण विधेयक के जरिए जो सीटें एक सौ इक्यासी तैंतीस फीसदी महिलाओं के लिए निकल रही हैं, वो सीटें नहीं हैं। ये एससी एसटी को जो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के जमाने से जो प्रावधान है लोकसभा में, यानी संसद में और विधानमंडलों में, ये दरअसल उस एससी एसटी रिजर्वेशन के तहत रिजर्वेशन देने का प्रावधान है। जैसे उदाहरण के तौर पे मैं आपको बता दूं कि कुल मिलाकर हम जानते हैं कि जो निर्वाचन से आने वाली सीटें लोकसभा की हैं 543 हैं। इनको समझने की जरूरत है थोड़ा ध्यान से। इसमें दोस्तों जो एससी कैटेगरी की जो सीटें हैं शेड्यूल कास्ट के लिए, इसमें चौरासी सीटें बनती हैं। चौरासी सीटों में तैंतीस फीसदी सीटें जो हैं वो 28 सीट बनती है, ये महिलाओं को चली जाएगी।
शेड्यूल्ड ट्राइब्स की सैंतालीस सीटें हुए 543 में, टोटल 543 सीटों में 33 परसेंट जो है इसका एसटी एसटी के कोटे में जो महिलाओं की सीटें होंगी 16 सीटें होंगी। तो कुल अनारक्षित सीटें कितनी हो जाती हैं, यानी जनरल सीटें कितनी हो जाती हैं, 412 सीटें। टोटल महिलाओं की सीटें कितनी बनती हैं, एक सौ इक्यासी सीटें। अब इसमें दोस्तों यह समझने की बात है कि टोटल जो महिलाओं की सीटें बनती हैं इनमें ये एससी एसटी के लिए प्रावधान नहीं किया गया है। ये प्रावधान एससी एसटी की जो अपनी सीटें हैं उसमें से किया गया है। दूसरी बात कि अगर आप देखिए OBC की जो महिलाएं हैं उनके लिए ही ये बिल इतने सालों से पारित नहीं हो पा रहा था, उसको लेकर भारी बाबेला मचता था लोकसभा में और बहुत सारे राजनीतिक दल पुरजोर विरोध करते थे और बिल को पास नहीं होने देते थे। अब क्या होगा दोस्तों, अगर OBC की महिलाओं को आरक्षण का आरक्षण में हिस्सा नहीं मिलता है तो इसका भारी विरोध होना लगभग तय है। और संकेत आज मिल गया जब मैं आपसे बात कर रहा हूं। इतिहास में पहली दफा पहली दफा कांग्रेस पार्टी के इतिहास में यह पहली घटना है जब कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने और कांग्रेस की पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष ने दोनों ने बारी-बारी से कह दिया है कि वो OBC की महिलाओं के लिए अलग सीटों के आरक्षण के पक्ष में है और ये हर हालत में करना चाहिए। तो इस तरह से अगर एक सौ इक्यासी जो टोटल महिलाओं की सीटें बनती हैं उसमें अगर OBC को आप वाजिब हिस्सेदारी देंगे महिलाओं को, तो आबादी के हिसाब से अगर वो बावन परसेंट आप गिनते हैं या चौवन परसेंट गिनते हैं, जो भी आप गिने, क्योंकि जातिवार जनगणना भारत में नहीं कराई गई 1931 के बाद, लेकिन मंडल कमीशन की रिपोर्ट में जो संख्या दी गई, जो एक अनुमानित आंकड़ा दिया गया 1931 के आधार पर, उसके हिसाब से अगर बावन परसेंट भी आप रखें तो लगभग नब्बे इक्यानवे सीटें आती हैं महिलाओं के लिए जो OBC कम्युनिटी से हों। यानी एक सौ इक्यासी के कोटे में 50 परसेंट आपको देना पड़ेगा, 52 परसेंट देना पड़ेगा OBC की महिलाओं को, अगर जो अन्य राजनीतिक दल हैं भाजपा को छोड़कर उनकी बात को मानते हैं आप और विधेयक में इसको इनकारपोरेट करते हैं, तो आपको 91 90 सीट्स देनी पड़ेंगी OBC को। लेकिन क्या भारतीय जनता पार्टी तैयार है?
भारतीय जनता पार्टी आज जब मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ तो इस पर बिल्कुल तैयार नहीं है। मोदी सरकार इस पर बिल्कुल तैयार नहीं है। इसके जवाब में बहुत सारे राजनीतिक दल ये कह रहे हैं कि ये फिर तो एक सौ इक्यासी सीटों का जो मामला है, अगर देखा जाए तो ये ले दे करके ये जो वर्चस्व रखने वाला जो समाज है, हमारे भारतीय समाज में जिन लोगों का वर्चस्व है, खेती बाड़ी से लेकर इंडस्ट्री तक, ब्यूरोक्रेसी से लेकर के और दूसरे जो महकमे हैं, उन्हीं वर्गों, उन्हीं समुदायों की महिलाओं को इसका फायदा उठा मिलेगा। और सबसे अधिक वे पॉलिटिकल पार्टीज जिनके पास बड़ा-बड़ा इलेक्शन फंड आता है, इलेक्शन बॉन्ड के जरिए या खुले कारपोरेट के मदद के जरिए, वही एक सौ इक्यासी के आंकड़े और उसमें जो एक सौ सैंतीस सीटें अना-, अनारक्षित पूरी तरह बच रही हैं, अगर उनको अगर आप देखें तो इस पर लगभग उनका कंप्लीट वर्चस्व हो जाएगा। ठीक है, मैं मानता हूं कि इक्का दुक्का OBC की महिलाएं भी आमतौर पे चुनाव लड़ करके I mean जीत सकती हैं, कुछ एक खासकर वे जो OBC के बड़े-बड़े नेताओं की के घर की महिलाएं हैं, जिनके पास अफराद पैसा है, जिनके पास ताकत है, जिनके पास लोकल सोशल बेस भी है। लेकिन आम जो एक महिला होगी जो OBC कम्युनिटी से है, एक्टिविस्ट है, समझदार है, पढ़ी लिखी है और अपनी योग्यता और अपनी क्षमता के बल पर वो चुनाव लड़ना चाहती है, उसके लिए जीतना नामुमकिन हो जाएगा। तो ऐसे में इस देश की आधी आबादी के आधी, आधे हिस्से को एक तरह से दरकिनार करने वाला ये कानून बन जाएगा, ये विधेयक बन जाएगा। तो भारतीय जनता पार्टी ने एक तरह से OBC की महिलाओं को अलग से आरक्षण देने का जो प्रावधान सजेस्ट किया जा रहा है, उससे इनकार कर इस देश के OBC कम्युनिटी को उसने एक तरह से नाराज कर दिया है। अब देखना यह है कि जो विधानसभाओं के आसन्न चुनाव हैं, होने वाले जो चुनाव हैं अभी राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, इनका क्या असर पड़ता है। और इसके बाद जो 2024 का चुनाव होने वाला है लोकसभा का, उसमें इसका क्या प्रभाव पड़ता है। कांग्रेस पार्टी ने जो स्टैंड इस वक्त लिया है वो निश्चित रूप से, जैसा मैंने पहले कहा दोस्तों, कि वो अपनी हिस्ट्री में इस तरह का पहला, पहला उसने स्टैंड लिया है। और आज जो स्टैंड ये उजागर हुआ है, सामने आया है, आधिकारिक तौर पे हाउस में, यानी पार्लियामेंट ऑफ इंडिया लोकसभा के फ्लोर पर सोनिया गांधी के जरिए, उसके पहले कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कल यानी 19 सितंबर को साफ कर दिया था कि वो महिला आरक्षण विधेयक के पक्ष में उनकी पार्टी है, लेकिन इसमें OBC की महिलाओं को भी आपको प्रावधान करना पड़ेगा आरक्षण के लिए। ये बात कल ही उन्होंने कह दी थी। अब बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि अचानक क्या इंडिया एलायंस के बहुत सारे जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, घटक हैं, आरजेडी है या दूसरे और जो राजनीतिक दल हैं, जेडीयू है, इस तरह के राजनीतिक दलों के क्या, या डीएमके है, क्या इनके दबाव में उसने ऐसा किया है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर कांग्रेस पार्टी आज यानी 20 सितंबर को या 19 सितंबर को यह स्टैंड नहीं लेती, बहुत सारे लोगों को अचरज है कि कांग्रेस ने OBC के पक्ष में कैसे स्टैंड ले लिया, लेकिन मैं बताता हूं कि अगर ये OBC के पक्ष में स्टैंड नहीं लेती तो मुझे अचरज होता। इसलिए अचरज होता कि रायपुर के अपने पिछले राष्ट्रीय अधिवेशन में कांग्रेस पार्टी ने सामाजिक न्याय और सामा-, और समावेशी विकास पर बाकायदा, बाकायदा एक प्रस्ताव पारित किया था और उस प्रस्ताव के सोलहवें अनुच्छेद में, सोलहवें अनुच्छेद में बाकायदा दर्ज किया था कि वो सामाजिक न्याय के सिद्धांतों, उसूलों की रोशनी में एससी, एसटी और OBC की कम्युनिटी की जो महिलाएं हैं उनकी सीटें सुनिश्चित करने के लिए राजी है महिला आरक्षण में। महिलाओं का आरक्षण होना चाहिए और उस आरक्षण में जो कम्युनिटीज हैं उत्पीड़ित समाजों की, जिनको मोहन भागवत जी कहते हैं कि 2000 सालों से वे, वे उनको, उनको, उनके साथ अन्याय किया गया है। 2000 सालों की बात कर रहे हैं मोहन भागवत आरएसएस के चीफ। अब मुझे नहीं मालूम कि आरएसएस के चीफ ये बात कहकर अपनी पार्टी को समझा क्यों नहीं रहे हैं, उनके, उनके मार्गदर्शन में चलने वाली पार्टी को समझा नहीं, क्यों नहीं पा रहे हैं कि भाई क्या वजह है, आखिर क्या वजह है कि राजनीतिक पार्टी उस अन्याय को के साथ क्यों नहीं उसको एड्रेस कर रही है और न्याय क्यों नहीं इन महिलाओं के साथ कर पा रही है। तो मेरा यह कहना है दोस्तों कि कांग्रेस पार्टी ने रायपुर के अधिवेशन के हिसाब से यह फैसला लिया है जिसमें कि उसने वायदा किया था। और दोस्तों दूसरी जो बात मैं कहना चाहता हूं कि अभी इस विधेयक पर वोटिंग का वक्त नहीं आया है। अगर इस मुद्दे पर जो पार्टियां स्टैंड ले रही हैं, कि एफर्मेटिव एक्शन, सकारात्मक कार्रवाई इसमें इंट्रोड्यूस की जानी चाहिए इस विधेयक में, अगर वो ये कहकर कि OBC के लिए रिजर्वेशन जरूरी है, एससी एसटी के लिए रिजर्वेशन जरूरी है, यानी कोटा विद इन कोटा और gender justice with social justice, अगर इन उसूलों को मानने वाली पार्टियां वोटिंग के समय अगर सरकार की तरफ से या भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कोई ऐसा आश्वासन आता है कि बिल को पहले पास कर दीजिए, बाद में संशोधन करते रहेंगे, इसलिए ये बात कह रहा हूं कि पहले यूपीए रिजीम में यही लॉजिक दी गई थी कि आप लोकसभा में इसको पास कर दीजिए, बाद में इसको देखा जाएगा। तब उस समय जो अपने आप को सामाजिक न्याय से जोड़ने वाली पार्टियां हैं, उन, उन्होंने यूपीए का हिस्सा होने के बावजूद एक्सेप्ट नहीं किया था। लोकसभा में कुछ खास समुदायों, कुछ खास वर्गों और अपनी पसंद के लोगों का, यानी एक खास मिजाज के लोगों का, जो जिनके पास अपार क्लाउट है इस समाज में, उनको ज्यादा उनको उनको ताकतवर इंपावर करने के लिए ये एक योजनाबद्ध कोशिश है। इसलिए इसके विरुद्ध, इसके पैरेलल अगर ठोस प्रयास नहीं किया जाता है, एफर्मेटिव एक्शन इंट्रोड्यूस नहीं किया जाता है, तो सारा पर्पज फेल कर जाएगा। इसीलिए मैं समझता हूं कि ये जुमला नहीं है, ये झांसा है और इस झांसे को समझना पड़ेगा, जिससे कि कुल मिलाकर इस महत्वपूर्ण विधेयक को जो एक पहल की गई है महिलाओं को ज़्यादा हिस्सेदारी देने के लिए, वो वाकई उनके साथ न्याय किया जा सके। हर तरह के समाजों को, भारत का समाज यूरोप की तरह नहीं है, भारत का समाज अमेरिका की तरह भी नहीं है। हालांकि अमेरिका में काफ़ी उत्पीड़ित समाजों के भी लोग रहे हैं जिनके साथ एफर्मेटिव एक्शन वहाँ किया गया और अभी भी करना बाकी है बहुत सारे क्षेत्रों में, लेकिन भारतीय समाज में वंचित समाजों की तादाद बहुत ज़्यादा है, इसलिए एफर्मेटिव एक्शन के साथ ही इसको लाया जा सकता है। कोटा विद इन कोटा और gender justice with social justice आज के लिए एक ज़रूरत है महिला आरक्षण विधेयक में। तो इतना ही, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।